नमस्कार दोस्तों, पेनी स्टॉक अपडेट चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं जो Israel ने Iran पे अटैक किया है तो उसका हमारे मार्केट पे क्या कल इम्पैक्ट हो सकता है, क्या ये हमारी मार्केट को नेगेटिवली इम्पैक्ट करेगा या इसका असर पड़ेगा हमारी मार्केट पे या नहीं। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि Israel पे जो है Iran ने तकरीबन 2 अक्टूबर के आसपास तकरीबन 100 मिसाइल से अटैक किया था। उस टाइम भी जो था इंडियन मार्केट लगभग लगभग 2000 पॉइंट से गिर गई थी सिंगल डे में। तो काफ़ी टाइम से हम लोग इसका इंतज़ार कर रहे थे कि Israel का क्या रिस्पॉन्स रहता है। तो कल देखिए Israel ने एक स्ट्राइक की है तकरीबन डेढ़ सौ एयरक्राफ्ट से, 200 एयरक्राफ्ट ने जो मिलकर अटैक किया है Iran पे, बॉम्बिंग हुई है। तो जैसे देखो अभी तो वीकेंड है तो हमारी मार्केट ने अभी तो देखो कोई रिएक्ट किया नहीं है, बट इसका पोटेंशियल क्या हमारे मार्केट पे रिस्क है, क्या ऐसे इम्पैक्ट करेंगे, तो ये सब हम जानते हैं। अगर अभी देखिए ग्लोबल मार्केट जितना भी था वो यूएस मार्केट की बात करें तो वो अभी इम्पैक्ट हुआ नहीं इस सब मूवमेंट से। जैसे कि आपको पता ही है कि ये कॉन्फ्लिक्ट काफ़ी टाइम से चल रहा है, कभी हमास अटैक करता है, कभी Iran अटैक करता है, तो बट उसके बावजूद भी देखिए अगर आप हमारी मार्केट में करेक्शन हो रहा था तो इस करेक्शन के जो मेन रीज़न थे वो अभी दो रीज़न है। एक तो है एफ I A ने सेलिंग की, तकरीबन उन्होंने 1 लाख करोड़ निकाले हैं अक्टूबर स्टार्टिंग से। और दूसरा यह है कि इंडिया जो है ना अभी ऑयल पे बहुत ज़्यादा रिजर्व, तो जैसे भी गल्फ में कोई वॉर होती है तो इंडियन मार्केट्स पे ना बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आता है उसका as compare to other market. और हमारी मार्केट का देखिए अभी वैल्यूएशन भी काफ़ी ज़्यादा हाई है, अगर ग्लोबल जितने भी मार्केट्स हैं आप उनके कंपैरिजन में देखें तो अभी काफ़ी हाई है। अब हम बात कर लेते हैं कि हिस्ट्री में कैसा रहा है, मतलब ये जो वार्स हुए हैं पहली बार तो हो नहीं रहे हैं, तो पास्ट में क्या इनका इम्पैक्ट रहा है मार्केट पे। तो देखिए मोस्टली क्या होता है, मार्केट को पहले ही पता चल जाता है कि इस वॉर का क्या इम्पैक्ट रहेगा मार्केट पे, तो मार्केट क्या करता है उसको पहले से ही डिस्काउंट कर देता है। तो जैसे कि अगर हम बात करें गल्फ वॉर, तो गल्फ वॉर में देखो मार्केट में जो है शार्प करेक्शन देखने को मिला, लेकिन उसके बाद 4 महीनों के अंदर मार्केट रिकवर कर गया। वहीं जैसे हम कारगिल युद्ध की बात करें तो शुरू में मार्केट तकरीबन 13% डाउन हो गया, लेकिन जैसे ही जब युद्ध डिक्लेयर हो गया, वॉर इन बिटवीन था, उसके बाद तकरीबन 41% के स्ट्रॉन्ग रैली आई थी। तो मार्केट जो होता है वॉर के इम्पैक्ट को पहले ही निगेट कर चलता है। अभी देखिए जो सिचुएशन है उसके हिसाब से अगर हम देखें तो 5% जो है क्रूड ऑयल में हमें जंप देखने को मिला है। इन्वेस्टर जो हैं अभी भी थोड़ा सा लॉन्ग टर्म गेन के लिए अपॉर्चुनिटीज़ देख रहे हैं, तो उनका जो फोकस है वो ये है कि अभी वॉर जब तक लोकलाइज ही रहे, मतलब Iran और Israel के बीच में ही रहे, तो वो लोग इन्वेस्ट करेंगे। लेकिन अगर वॉर जो है बड़ा होता है, अगर इसमें यूएसए रशिया भी कूदता है, तो ये इकोनॉमी के लिए बहुत नेगेटिवली इम्पैक्ट करेगा। अब अगर हम फ्यूचर की बात करें तो देखिए इस वॉर से मंडे को क्या हमारे फ्यूचर्स हो सकता है मार्केट के, तो देखिए बॉन्ड मार्केट और इक्विटी मार्केट में थोड़ी सी आपको हलचल देखने को मिल सकती है। और बॉन्ड प्राइस जैसे कि आपको पता है गिर रहे हैं, तो उसके कारण क्या है कि कंपनियों को क्रेडिट मिलने में भी थोड़ा सा महंगा होगा। क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़ेंगे तो कॉरपोरेट जितने भी हैं कंपनीज उनके थोड़े प्रॉफिट घटेंगे। महंगाई दर आपको पता है बहुत हाई होगी क्योंकि इंटरेस्ट रेट जो है वो सस्टेन नहीं कर पाएंगे ऑयल सप्लाई के कारण।
और जो है सेफ इन्वेस्टमेंट जो होती है, डॉलर, गोल्ड, उनकी थोड़ी डिमांड बढ़ेगी। वहीं अगर हम देखें फ्यूचर में प्राइस को और क्या-क्या चीज़ें इम्पैक्ट कर सकती है, तो देखिए इंडिया में स्टेट इलेक्शन है, कंपनीज़ की अर्निंग्स हैं, आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी है, अभी आरबीआई वेट कर रहा है तो उनकी मॉनेटरी पॉलिसी का भी इम्पैक्ट पड़ेगा। और ग्लोबली जो इम्पैक्ट है वो यूएस इलेक्शन और क्रूड ऑयल के प्राइसेस जो है अभी इम्पैक्ट करेंगे। तो अभी अगर हम देखें जो सेक्टर पे इसका असर पड़ सकता है, जो भी सेक्टर है हमारे उन पे इनका असर पड़ेगा, वो ऑयल डिपेंडेंट सेक्टर है, जैसे कि automobile, transportation, aviation, paints, tyre, cement, chemical, ये सेक्टर बहुत ज़्यादा इस जो है हलचल से ये लोग इम्पैक्ट रहने वाले हैं। वहीं अगर हम बात करें जिन स्टॉक्स पे इसका असर पड़ सकता है वो Adani port, Sun Pharma, doctor Reddy, Lupin, NMDC, Kalyan jewellers और टाइटन वगैरह। इनमें जो है आपको थोड़ा बहुत इम्पैक्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि ये स्टॉक जो है कहीं ना कहीं जो आप कह सकते हैं Israel से थोड़ा सा लिंक्ड है, आप एक तरह से ये कह सकते हैं। तो मार्केट में देखिए जैसे अभी तक जो सिनेरियो बन रहा है तो देखिए तीन सिनेरियो बन सकते हैं, या तो मार्केट फ्लैट ओपन होगी, या तो मार्केट थोड़ा सा हाई में ओपन होगी, या फिर मार्केट जो है तकरीबन तकरीबन गैप डाउन ओपन होगी। लेकिन आप ये मान के चलिए कि देखिए 20% से ऊपर ज़्यादा हमारा करेक्शन नहीं होगा, 20% के अंदर अंदर जो है मार्केट अपने आप को इस इम्पैक्ट को जो है ना अपना समेट लेगी और जो है आपको फ्यूचर में और ज़्यादा करेक्शन देखने को नहीं मिलेगा, जो अभी तक का ये हमारा एनालिसिस कहता है। Because market के सेंटिमेंट्स जो होता है हमेशा ही इन चीज़ों को अपने आप से डिस्काउंट करके चलते हैं। तो अगर फ्लैट ओपनिंग की बात करें तो देखिए 300-500 पॉइंट तक गिर सकता है, गैप डाउन होगा तो 400-500 के आसपास होगा और 1500 पॉइंट तक की जो है आपको देखने को मिल सकता है। बाकी अभी आपको थोड़ा सा रुकना चाहिए इन्वेस्टमेंट के लिए, तो हमारा यही सुझाव रहेगा। आज के लिए दोस्तों इतना ही, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।